हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं सुनील मौर्य। तो आज बच्चे हम लोग INDEFINITE INTEGRAL में आगे डिस्कशन करते हैं। लास्ट वीडियो लेक्चर तक हम लोगों ने INDEFINITE INTEGRAL में काफ़ी कुछ सीख लिया था। INDEFINITE INTEGRAL स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो मेरी पसंद आ रही तो उसे लाइक और शेयर भी करें। तो लास्ट वीडियो लेक्चर तक हमने काफ़ी इंटीग्रल के टाइप्स डिस्कस किए थे, ठीक है। आज हम लोगों को जो टाइप समझना है इंटीग्रल के, काफ़ी कुछ फार्मूले देखने हैं, ठीक है। एक अगर देखोगे तो तीन टाइप के हमें इंटीग्रल की कहानी को समझना है। Under root a square minus x square d x को हमें समझना है, एक हमें बच्चे समझना है a square plus x square d x को समझना है, और एक हमें x square minus a square d x को समझना है। ये तीन टाइप के इंटीग्रल हम लोगों को देखने हैं। ये तीन टाइप के इंटीग्रल, इंटीग्रल की कहानी को हमें क्या करना है, समझना है, ठीक है। तो यहाँ से आपको ध्यान से समझते हुए चलना है कि इन तीन टाइप के इंटीग्रल में हमें किस तरीके से क्या इंटीग्रल मिलेगा, ठीक है। तो आप लोगों ने पीछे काफ़ी कुछ डिस्कस किया होगा, आज पीछे काफ़ी कुछ पढ़ लिया होगा, आज हम लोग उन्हीं पे बात करते हैं, ठीक है। तो हम पहले टाइप से स्टार्ट करते हैं और कहानी अपनी समझते हैं। तो सबसे पहला टाइप आज हमारा जो इंटीग्रल है वो है under root a square minus x square, a square minus x square d x को हमें समझना है, ठीक है। हम लोग बाई पार्ट्स के टॉपिक को समझ रहे हैं। तो यहाँ से अगर हम देखें तो हमें अब one into under root a square minus x square d x लिखेंगे। यहां से अगर देखें तो वन, हम अगर देखें तो इसका डायरेक्ट इंटीग्रेबल तो है नहीं ये, तो हम इसे क्या नाम दे देंगे, फर्स्ट फंक्शन नाम दे देंगे, और इसे क्या नाम दे देंगे, सेकंड फंक्शन नाम दे देंगे। जो डायरेक्ट इंटीग्रेबल होता है बच्चे, हम लोग उसको जनरली फर्स्ट फंक्शन नाम दे देते हैं, सॉरी सेकंड फंक्शन नाम दे देते हैं। तो यहाँ से ये डायरेक्ट इंटीग्रेबल तो है नहीं, तो यहाँ से अगर देखें तो अब आईलेट के अकॉर्डिंग देखो इसमें ट्रिग्नोमेट्रिकल सब्स्टिट्यूशन भी लग सकता है, उसको मैं अभी बताऊंगा, लेकिन अभी इसको बात को समझो पहले। तो यहाँ से ये कितना बनेगा, under root a square minus x square one d x बनेगा, माइनस यहाँ से d d x of under root a square minus x square, a square minus x square one d x, यही बनेगा। और कितना हो गया डी एक्स, ये बन गया बच्चे। अब यहां से अगर देखें तो वन डी एक्स का इंटीग्रल कितना हो गया, एक्स, तो x under root a square minus x square minus, यहां से अगर देखें तो ये कितना बनेगा, one by two under root a square minus x square, और फिर a square minus x square का डेरिवेटिव कितना होगा, माइनस का two x into one d x का कितना होगा, वन डी एक्स का अगर हम देखें तो यहाँ से वन डी एक्स का हमें कितना बनेगा बच्चे, एक्स होगा, तो इंटू एक्स, ठीक है, डी एक्स। तो यहाँ से अगर अब आप टोटल इंटीग्रे-, इंटीग्रेशन को समझो तो यहाँ से आपका फाइनल इंटीग्रेशन क्या बन गया बच्चे, यहाँ से अगर देखें तो x under root x under root a square minus x square, ठीक है, माइनस यहाँ ये टू से टू कैंसिल आउट, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, कितना बना यहाँ से x square upon under root a square minus x square d x, ये हमारा इंटीग्रेशन बन गया। अब हमें यहाँ से काफी कुछ ध्यान से समझते हुए चलना है, ठीक है। अब अगर देखें तो हमें क्या समझना है, अगर यहाँ से देखें तो I इक्वल टू हमको ये मिला, तो I इक्वल टू अगर देखें तो हम क्या कर सकते हैं, x under root a square minus x square plus एक क्या करें इसमें ए स्क्वायर ऐड कर दें, एक ए स्क्वायर क्या करें सब्ट्रैक्ट कर लें, एक ए स्क्वायर क्या करें ऐड कर लें और एक स्क्वायर क्या करें सब्ट्रैक्ट कर लें, एक ए स्क्वायर क्या करें सब्ट्रैक्ट कर लें, अपॉन कितना बनेगा under root a square minus x square d x, यही बनेगा। तो यहाँ से अगर देखें तो एक्स अंडर रूट कितना हो गया a square minus x square plus यहाँ से x square minus a square, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो गया, तो यहाँ से कितना हो गया, अब अगर माइनस कॉमन ले लिया तो कितना हो गया a square minus x square upon under root a square minus x square d x, ठीक है। यहाँ से माइनस देखो minus x square minus a square एक साथ ले लो, माइनस बाहर करोगे तो a square minus x square बनेगा और ये हमारा कितना बनेगा प्लस ए स्क्वायर कॉमन कर लिया तो one upon under root a square minus x square d x, यही बनेगा बच्चे, समझ रहे होगे। तो यहाँ से अगर हम देखें तो x under root a square minus x square minus ये कितना हो गया, इसका एक कैंसिल आउट तो under root a square minus x square d x plus a square, इसका इंटीग्रेशन आपने पढ़ा है, क्या पढ़ा है, sine inverse x by a और प्लस सी। ये टोटल कितना हो गया आई हो गया, ये टोटल कितना हो गया आई हो गया। तो यहाँ से हमें क्या फार्मूला निकल के आया, x under root a square minus x square minus I plus a square sine inverse x by a sine inverse x by a plus c. अभी कहानी समझना, तो यहाँ से हमें टोटल फॉर्मूला क्या बन रहा है, इस आई को लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट कर दें तो लेफ्ट हैंड साइड शिफ्ट करने पे आई प्लस आई ये कितना बन गया बच्चे, x under root a square minus x square plus कितना हो गया a square sine inverse x by x by a plus c. तो यहाँ से टू आई, तो आई की इक्वल टू वैल्यू कितना बना, one by two x under root a square minus x square plus a square one by two a square sine inverse x by a plus c. ये हमारा एक फॉर्मूला जनरेट हो गया जिसे हम क्या करते हैं, समझते हैं। कोई डाउट किसी को? इस तरीके से हमें एक फॉर्मूला जनरेट होता है जो हम लोग काम करते हैं। क्लियर हो गया होगा बच्चे। अब आगे इसकी कहानी को हमें समझना है, ठीक है। अब इसी से बात को समझना, काफी कुछ क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। यहीं से अगर एक बेसिक एग्जाम्पल मैं ले लूं तो हमें क्या करना है, जैसे under root four minus x square d x है, इसको हमें क्या करना है, इंटीग्रेट करना है। तो अगर इसे इंटीग्रेट करना है तो टू का square minus x square d x हो गया। तो यहां से कितना बनेगा, one by two x, one by two x under root x square four minus कितना हो गया, एक्स स्क्वायर, ठीक है, one by two x under root four minus x square, ठीक है। अब अगर हम देखें तो फिर कितना हो गया बच्चे, plus one by two a square, a square कितना हो गया फोर, ठीक है, यहाँ ए स्क्वायर तो four, one by two a square under root a sine inverse x by a, तो साइन इनवर्स कितना हो गया x upon two plus c, यही बनेगा बच्चे। यहाँ से टू से टू कैंसिल आउट, तो फाइनल आंसर कितना हो गया one by two x under root four minus x square, ये नहीं है, ये कैंसिल आउट कर देना, प्लस वन प्लस कितना हो गया sine inverse x by two plus c. ये हमारा फाइनल इंटीग्रेशन है इसका। समझ पाए बात को? मतलब अगर फार्मूला याद है तो आप एक लाइन में कोई भी इंटीग्रेशन यहां से समझ सकते हो। कोई डाउट इसमें? समझ गए होंगे। तो जैसे एक और मैं एग्जांपल सिखा दे रहा हूं, एकदम बेसिक है बच्चे, बस चीजों को आपको ध्यान से समझते हुए चलना है। जैसे इसी फॉर्मेट से एक एग्जांपल हम और सीख सकते हैं, जैसे I इक्वल टू कितना हम ले लें, under root nine minus four x square, ठीक है, डी एक्स। तो यहां से सबसे पहले फोर को क्या करोगे, फोर को बाहर करोगे। देखो हमेशा एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को वन लेके चलेंगे, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, फोर को बाहर करेंगे। फोर को बाहर किया तो यहाँ पे कितना बन गया, nine by four minus x square d x, ठीक है। तो यहाँ से अगर अब देखो फोर को बाहर किया तो टू के फॉर्म में बाहर होगा, यहाँ कितना मिलेगा, टू मिलेगा, कितना मिलेगा, टू मिलेगा। तो यहाँ से कितना हो गया, टू।
यहाँ से कितना हो गया थ्री बाई टू का whole square minus x square d x, ठीक है, थ्री बाई टू का whole square minus x square d x. तो यहाँ से अगर देखें टू, यहाँ से under root a square minus x square, तो a square minus x square, तो इसका डायरेक्ट फार्मूला आप यूज करोगे, इसका डायरेक्ट फार्मूला अगर हम यूज करें तो अब कितना बनेगा बच्चे, one by two x under root x a square minus x square, तो थ्री बाई टू का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस तो कितना हो गया one by two a square, तो ए स्क्वायर, तो थ्री बाई टू का square a square sine inverse, ठीक, x by a three by two और कितना हो गया प्लस सी। तो यहाँ से अगर देखें तो टू कितना हो गया यहाँ से one by two x under root, यहाँ कितना हो गया nine by four minus x square plus one by two into nine by four, यहाँ साइन इनवर्स टू पर चला गया तो two x upon three plus c. ये हमारा इसका बच्चे आंसर हो गया, डायरेक्ट हमें इस फॉर्मेट से फार्मूला मिल गया तो ठीक है। मतलब फार्मूले याद होने से आप काफी कुछ कैलकुलेशन समझ सकते हो इंटीग्रेशन के, ठीक है। अब सेकंड टाइप इसी का समझना, सेकंड टाइप हमें इसी का इंटीग्रेशन समझ के चलना है कि सेकंड टाइप हमें इंटीग्रेशन किस टाइप से मिलता है। अब अगर हमें I equal to under root a square plus x square d x होता तब हम क्या करते, तो हमें अगेन क्या काम करना है, यहाँ से one into under root a square plus x square d x लेना है। ये मेरे पास क्या हो गया, ये मेरे पास अगर देखें फर्स्ट फंक्शन, ये मेरे पास क्या हो गया सेकंड फंक्शन। तो यहाँ से अगर देखें तो under root a square plus x square one d x minus यहाँ डी डी एक्स ऑफ कितना हो गया under root a square plus x square, ठीक है। अब अगर देखें integration of one d x, integration of one d x d x, ठीक है, तो यहाँ से कितना हो गया इसका integration x under root a square plus x square, माइनस इंटीग्रेशन तो one by two under root, ठीक है, one by two under root a square plus x square, a square का जीरो, एक्स स्क्वायर का टू एक्स इंटू कितना हो गया एक्स डी एक्स। ये कहानी हमारी इंटीग्रेशन की है, बस समझते चलना, अब एकदम आसानी से इंटीग्रेशन आपको क्लियर हो जाएगा। तो I इक्वल टू कितना बन गया बच्चे, x under root a square plus x square minus यहाँ से वन बाई टू, ये टू से टू कैंसिल आउट, तो कितना हो गया, यहाँ से अगर देखें तो x square upon under root a square plus x square d x, ये बन गया। अब आगे हमें समझना है कि आगे क्या काम करेंगे, ठीक है, आगे यहां से हमें समझ के चलना है, ठीक है, ध्यान से समझना। अब यहां पे एक स्क्वायर का एडिशन करेंगे, x under root a square plus x square minus एक ए स्क्वायर का क्या करेंगे, एडिशन करेंगे, और एक ए स्क्वायर का क्या करेंगे, सब्ट्रैक्शन। तो under root a square plus x square d x, ठीक है। तो यहां से I इक्वल टू अगर देखें तो x under root a square plus x square minus यहां से ये एक्स स्क्वायर और ये कितना है ए स्क्वायर, ठीक है। तो हमें इन दो को अलग कर लें तो x square plus a square upon कितना हो गया under root a square plus x square, ठीक है, तो प्लस फिर कितना हो गया a square upon under root a square plus x square d x, ये बनेगा। समझ गए। तो हमें फाइनली कितना हो गया I equal to x under root a square plus x square minus यहां से ये हमारा कैंसिल आउट होगा तो कितना हो जाएगा under root a square plus x square, यहाँ डी एक्स छूट गया, डी एक्स लिख लो, तो डी एक्स और प्लस कितना हो गया ए स्क्वायर बाहर कर लिया तो one upon under root a square plus x square d x, समझना। तो यहां से I इक्वल टू कितना हो गया x under root a square plus x square minus I plus कितना हो गया ए स्क्वायर, यहां से one upon under root a square plus x square, इसका फॉर्मूला याद करो आपने क्या पढ़ा है, वन बाई टू, ठीक है, one by one upon under root a square plus x square का फॉर्मूला, थोड़ा सा इसको सही कर लो, करेक्शन है एक, देखो ए स्क्वायर कितना पढ़ा है आपने formula, log mod of x plus under root x square plus a square plus, यही पढ़ा है फार्मूला। इस आई को इधर भेज दिया तो आई आई टू आई, तो टू आई इक्वल टू कितना बन गया, यहाँ से अगर देखें तो टू आई इक्वल टू हमें कितना बन गया, टू आई अगर हम देखें तो टू आई इक्वल टू हमें मिल गया X under root a square plus x square plus a square log mod of x plus under root x square plus a square और प्लस सी, ठीक है। तो यहाँ से टू आई मिल गया, तो I इक्वल टू कितना हो गया one by two x under root a square plus x square plus one by two a square log mod of x plus under root a square plus x square plus c. ये हमें इंटीग्रल की वैल्यू मिल गई। इस फॉर्मेट से हमें ये एक न्यू फार्मूला मिल गया, इसे अब आपको दिमाग में बैठा के रखना है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले से हमें क्वेश्चंस को समझना है। क्लियर हो गया होगा। जैसे एक बेसिक एग्जांपल ले ले रहे हैं, जैसे आपसे पूछा जाए, ये एक आपसे एग्जाम बेसिक एग्जांपल ले लिया जा रहा है, आपको अगर आपसे पूछा जाए I equal to under root four plus x square d x, इसका इंटीग्रेशन बताओ। तो अब आप क्या करोगे, इस फोर को क्या लिखोगे, two square plus x square d x. अब आप डायरेक्टली इस फॉर्मूले को यूज करोगे, one by two x under root four plus x square plus one by two a square, a square का मतलब four log mod of x plus under root four plus x square और प्लस का सी। ये डायरेक्टली हमें फॉर्मूला बनेगा। तो one by two x under root four plus x square और प्लस यहाँ से टू से गायब, two log mod of x plus under root x x square plus four plus c. Clear है इतनी बात? ये बात आपको समझ के चलना है, ठीक है। इस तरीके से आपको फार्मूले का यूज करना है। क्लियर हो गया होगा। एक लास्ट फार्मूले को या लास्ट टाइप, थर्ड टाइप इसमें हम लोग समझते हैं कि तीसरा टाइप हमें किस टाइप का मिलेगा, ठीक है। तो I इक्वल टू अगर हमें x square minus a square d x कहता तब कैसे इंटीग्रेट करते, तो I इक्वल टू इसमें भी आपको क्या करना है, वही काम करना है, one into under root x square minus a square d x. ये क्या होगा मेरे पास फर्स्ट फंक्शन, ये क्या होगा मेरे पास सेकंड फंक्शन। तो I इक्वल टू कितना हो गया under root x square minus a square one d x minus यहाँ से कितना हो गया one upon two under root x square minus a square, और इसका डेरिवेटिव कितना बनेगा बच्चे टू एक्स, यही होगा, और फिर कितना हो गया वन डी एक्स, यही होगा ओवरऑल डी एक्स, ठीक है। तो यहाँ से टू से टू, ठीक है, ये ओवरऑल डी एक्स, टू से टू कैंसिल आउट, तो फाइनल कितना हो गया यहाँ से under root x square minus a square वन डी एक्स माइनस यहाँ से एक्स स्क्वायर, इसका इंटीग्रेशन एक्स, तो x square upon under root x square minus a square d x, ये बनेगा। तो अब कहानी आगे समझते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, अगर आपने क्लियर कर लिया तो समझ गए होंगे बच्चे। इसी फॉर्मेट से आपको क्वेश्चन बहुत सारे डिस्कस करने हैं, ठीक है। आपको बस इसी कॉन्सेप्ट का यूज करते हुए चलना है। तो x under root x square minus a square, इसका इंटीग्रेशन वन डी एक्स का एक्स होगा, माइनस यहाँ से क्या करें, एक ए स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर दें और एक स्क्वायर का कर दें ऐड कर दें, अपॉन कितना हो गया under root x square minus a square d x. तो यहाँ से अगर देखें x under root x square minus a square minus यहाँ से कितना बनेगा, ब्रैकेट में x square minus a square upon under root x square minus a square d x, और यहाँ कितना हो गया minus a square upon under root x square minus a square d x. ये कहानी हमारी बनेगी। क्लियर हो गया होगा, समझ गए होंगे। अब यहां से अगर देखो बच्चे तो इसे क्या होगा, एक under root x square minus a square cut जाएगा, तो I equal to x under root x square minus a square minus यहां से कट जाएगा तो ये आई बन जाएगा, माइनस यहां से थोड़ा सा हम लोग इसको सही कर लेते हैं, माइनस है, सही है, माइनस ये कितना हो गया, ए स्क्वायर कॉमन हो गया, one upon under root x square minus a square d x. तो यहाँ से अगर देखेंगे तो ये आई इधर आ गया, तो two I equal to x under root x square minus a square minus a square into log mod of log mod of x plus under root x square minus a square d x plus यही इंटीग्रेशन पढ़ा है। तो I इक्वल टू कितना बन गया बच्चे, one by two x under root x square minus a square minus one by two a square log mod of x plus under root x square minus a square plus c. ये हमारा एक न्यू फार्मूला जनरेट हो गया जो आपको समझते हुए चलना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट इंटीग्रल, इंटीग्रल है जो आपको ध्यान से समझते हुए चलना है, ठीक है। क्लियर हो गया होगा। तो इस इंटीग्रल पे भी हम लोग एक क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं। जैसे एग्जांपल ले लें, I इक्वल टू जैसे आपसे कहा जाए x square minus nine d x है, इसको हमें इंटीग्रेट करना है, इसको इंटीग्रेट करना है। तो अब आप क्या करोगे, सीधे सीधे I इक्वल टू यहां से क्या करोगे, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। तो यहां से अगर देखें तो कितना हो गया, one by two x under root, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, ठीक है, माइनस कितना हो गया one by two a square, तो ए स्क्वायर कितना हो गया नाइन और कितना हो गया log mod of x plus कितना हो गया under root x square minus nine और कितना हो गया प्लस सी। तो यहाँ से कितना हो गया one by two x under root x square minus nine minus nine by two log mod of x plus under root x square minus nine plus c I equal to, ये हमें दिमाग में बैठा के चलना है। इस फॉर्मेट से इंटीग्रल हमको मिलते हैं। क्लियर हो गया होगा बच्चे एकदम, यहाँ से एकदम बात समझ गए होंगे, एकदम क्लियर है, अच्छे से क्लियर है, ठीक है। तो अब यहाँ तक हम लोग समझ गए, एक दो एग्जांपल्स और समझते हैं, तीनों हमें इसी मतलब यही तीन टाइप के फार्मूले हमें दिमाग में बैठा के रखना है, ठीक है। एक नेक्स्ट एग्जांपल जैसे समझो I equal to, जैसे हमें दे दिया जाए four x square minus four x square minus twenty five, तो यहाँ से मैंने आपसे क्या कहा, सबसे पहला काम क्या करना है बच्चे, फोर आपको बाहर करना है। फोर जैसे ही बाहर करोगे x square minus twenty five by four d x बनेगा। तो यहाँ से फोर बाहर किया तो two under root x square minus twenty five by four है ही है, तो twenty five by four d x clear हो गया होगा। तो यहाँ से अगर देखें तो कितना बन गया two under root x square minus five by two का होल स्क्वायर डी एक्स। तो ये किस टाइप का बन गया, यहाँ से अगर देखें तो under root x square minus a square type का हमको बन गया। ये फॉर्मेट होता है समझने का। क्या अब इसका फॉर्मूला हमने पढ़ा है, आसानी से हम लिख सकते हैं। कितना इसका इंटीग्रेशन बनेगा बच्चे, टू कितना हो गया वन बाई टू एक्स, ठीक है, one by two x under root x square minus five by two का स्क्वायर, ठीक है, माइनस यहाँ से अगर देखें तो one by two a square, a कितना है मेरे पास five by two a square, फिर कितना हो गया a square log mod of x plus x plus under root under root x square minus five by two का स्क्वायर और प्लस सी, ये हमें इसका फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। मतलब हमें सिर्फ फार्मूला यूज करना आना चाहिए, हम आसानी से हर एक क्वेश्चन को क्या कर सकते हैं, इंटीग्रेट कर सकते हैं। बस दिमाग में आपको बैठा के चलना है कि क्या किस तरीके से कैलकुलेशन मिलता है, ठीक है। तो यहाँ से इसे आप क्या लिख सकते हो, टू को अगर अंदर भेज दें तो x under root x square minus twenty five by four minus one by twenty five four, four two जा eight, twenty five, twenty five log mod of x plus under root x square minus twenty five by four plus c.
ये हमें कॉन्सेप्ट है समझने का और करने का, ठीक है। तो इस फॉर्मेट से यहीं तक आज हमारी क्लास, आज हम लोग यहीं तक डिस्कस करते हैं। आपको मैंने तीन टाइप के इंटीग्रल सिखाए, ये तीनों इंटीग्रल हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपने सीखा सबसे पहला टाइप का इंटीग्रल हमने ये सीखा, ठीक है, मतलब ये तीन टाइप के इंटीग्रल की बात हम लोगों ने समझी, ठीक है। तो काफ़ी ध्यान से एक एक करके सारे इंटीग्रल को समझते हुए चलना, क्योंकि सारे इंटीग्रल हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ तक समझ गए होंगे। तो अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे के डिस्कशन करेंगे, कुछ और टाइप समझेंगे। अब मेरी बात को समझ के चलना बच्चे, यहीं से एक टाइप हमें इंटीग्रल मिलता है, यहीं से हमें एक टाइप का इंटीग्रल मिलता है जिसको हम लोग नेक्स्ट क्लास से डिस्कस करेंगे, A x square plus B x plus C d x. ये इंटीग्रल हम तब कर पाते हैं जब ये तीन फार्मूले हमें याद होते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग इसकी बात करेंगे और कई सारे टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ तक इसे कंप्लीट कर लेना, इस वीडियो को अच्छे से देख लेना। नेक्स्ट वीडियो में फिर हम मिलते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है, मतलब समझ में आ रहा है, तो इसे प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में अभी हम लोगों ने स्टार्ट किया है वेक्टर के बारे में भी, तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में वेक्टर भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो या तो नेक्स्ट वीडियो वेक्टर का होगा या तो फिर हमारा indefinite integral का होगा, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, बाय, टेक केयर।